जय हिंद दोस्तों, मैं खान सर का स्टूडेंट आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर welcome करता हूं। आज हम लोग BPSC mains answer writing series का डे नंबर अड़तीस में आपका welcome करते हैं और आज का क्वेश्चन है आपका पाल कला की महत्वपूर्ण विशेषताओं को उनकी सीमाओं सहित समझाना है, आठ मार्क्स में लिखना है। Explain the important feature of the Pala art with that limitation. In question को आपको आठ मार्क्स में लिखना है और आपको इन क्वेश्चन का सबमिट सबमिट कहाँ करना है, हमारे टेलीग्राम चैनल पर सबमिट करना है आपका शाम साढ़े सात बजे से लेकर आठ बजे के बीच में। टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है नीचे में, at the rate B P S C my notes, आपको इस पर जाना है। अगर आपको लिंक नहीं मिल पाता है तो आप हमें व्हाट्सएप या टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, six two double zero nine double two zero three two पे कर सकते हैं, आपको डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। याद रखिएगा answer writing प्रोसेस एक थोड़ा सा लेट प्रोसेस है, स्लो प्रोसेस है, ग्रेजुअल प्रोसेस है। अचानक से आपका answer writing बहुत अच्छा नहीं हो जाएगा, आप तीस मार खां जैसे नहीं लिखने लगेंगे। तो शुरुआत में आप जो है आप बहुत घटिया आंसर लिखेंगे, घटिया मतलब बहुत घटिया, घटिया मतलब सबसे वर्स्ट कंडीशन में घटिया जाइए और धीरे धीरे प्रोसेस होता है। दो एक अच्छा आंसर लिखा था आपका दो महीने, दो महीने तो आपको लगेंगे, सिक्सटी डेज के बाद आपका आंसर जो है लिखना स्टार्ट होगा। कम से कम आपको साठ आंसर लिखना लिखेंगे तब जाके आपका आंसर थोड़ा सा बेहतरीन बनेगा। और उसके बाद जो है टाइम मैनेजमेंट आता है कि आप कैसे उन क्वेश्चन को टाइम के अंदर में फ्रेम करेंगे। तो अभी तो कोई टाइम फ्रेम नहीं है, आप पूरा आप अच्छे से लिखेंगे, लेकिन आपको टाइम फ्रेम भी सिखाया जाएगा। लेकिन पहले आपको लिखना आना चाहिए। पहले डे नंबर सिक्सटी तक हम लोग पहुंचते हैं, उसके बाद हम लोग देखते हैं कैसे करेंगे। तो रेस्ट इसका बता दिया। इसका मैं आगे बढ़ने से इसका जो स्ट्रक्चर मैं बताने से पहले बता देता हूँ। ये जो है खान सर का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल नहीं है जहाँ पे answer writing हो रहा है, ये उनके स्टूडेंट का यानी मेरा पर्सनल चैनल है और मैं उनके यूपीएससी BPSC बैच का स्टूडेंट हूँ जो आपको answer writing करा रहा हूँ। एक खान सर के कोचिंग का एक्सपीरियंस और मेरे खुद के मेंस देने का एक्सपीरियंस आपको काफ़ी हेल्प करेगा अपने आपके आंसर को इम्प्रूव करने में, एनरिच करने में। मैं कोशिश करूँगा कि आप लोग को अच्छे लेवल तक का आंसर और काफ़ी अच्छा आंसर वहाँ पे प्रोवाइड कर दूँ, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। अगर कोई बिना कोचिंग का तैयारी करना चाहता है तो वहाँ से आप सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तब इसका मैंने स्ट्रक्चर बताया था कि स्ट्रक्चर कैसे जाएगा। स्ट्रक्चर जो होगा आप सबसे पहले इंट्रोडक्शन बताएंगे पाल कला के बारे में, पाल कला के बारे में बताएंगे। उसके बाद जो है आपको सिंपल सा आना है, पाल कला के जो इंपॉर्टेंट जो आर्किटेक्चर हो जाएगा, फिर आपका पेंटिंग हो जाएगा और इस, इस सबको आपको वहाँ पे फ्लो चार्ट में दिखाना पड़ेगा। उसके बाद जो है पाल कला के बहुत सारे अंग हैं, बहुत सारे टाइप से आपको उसको वहाँ पे शो करना पड़ेगा, आंसर को लिखना पड़ेगा। हिंदी में अगर बात करते हैं स्थापत्य कला हो जाता है, ये सब स्कल्पचर हो, ये सब आपको लिखना पड़ेगा जो पाल कला के इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं। और इसको आठ मार्क्स में लिखना है, यानी आपको देखिए ये जो क्वेश्चन आता है हमेशा थर्टी एट मार्क्स के लिए आता है, लेकिन अगर इसको आठ मार्क्स में पूछा है बीपीएससी तो इसका मतलब है कि आपको जो है आपको फ्लो चार्ट का ज़्यादा यूज करना पड़ेगा। फ्लो चार्ट ज़्यादा यूज कीजिए ताकि आप आपके वर्ड जो है की इंपॉर्टेंट कीवर्ड को आप वो दिख, दिखाइए। हर चीज़ आप पेंटिंग में इंपॉर्टेंट कीवर्ड को दिखाइए कि पेंटिंग कितने टाइप का कीवर्ड हो जाएगा। मुराल पेंटिंग होता है आपका, जो मुराल पेंटिंग में क्या आ जाएगा आपका मैनुस्क्रिप्ट पेंटिंग हो जाएगा, वॉल पेंटिंग हो जाएगा, दो तरह का। फिर अगर आप स्कल्पचर में आएंगे तो आपका कौन कौन सा स्कल्पचर हो जाएगा, स्कल्पचर हो जाएगा, टेराकोटा स्कल्पचर हो जाएगा और सब हो जाएगा। और आर्किटेक्चर में आ जाएगा महाविहार, चैत्य, टेम्पल, स्तूपा, ये सब आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको एक्सप्लेन होगा। लास्ट में आपको लिमिटेशन ऑफ पाल आर्ट जरूर बताना है कि पाल आर्ट में क्या क्या लिमिटेशन है, क्या क्या कमियां हैं, वो बताना पड़ेगा। और फिर आप एक छोटा सा आप क्या करेंगे, कंक्लूजन दे देंगे। तो इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन हमेशा इसमें छोटा होगा आठ मार्क्स में, और जो बीच वाला पार्ट होगा आपका एक्सप्लेनेशन में आपको फ्लो चार्ट के थ्रू सारे चीज़ों को आपको चार मिनट में एक्सप्लेन कर देना है। तो रेस्ट आई होप कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे और फॉलो कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आंसर लिखिए, तभी आपका इंप्रूवमेंट होगा, नहीं तो काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट अगर आप चाहते हैं कि जैसे ही मेरा पीटी कंप्लीट हो, पीटी हो और आप डायरेक्ट टेस्ट सीरीज देना स्टार्ट करते हैं डे वन से ही, पीटी कंप्लीट हो और टेस्ट सीरीज देना स्टार्ट करते हैं, वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाएगा एज कंपेयर टू अगर आप दो महीने बाद अगर पीटी दे देते हैं और फिर आप सोचते हैं कि हम answer writing सीखना स्टार्ट करेंगे डे वन से, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जो लोग अभी कर रहे हैं वो सीधा अपना अपना टाइम मैनेजमेंट में लग जाएंगे कि बीस क्वेश्चन का टाइम निकाल क्वेश्चन बनाएंगे, अपना टाइम मैनेज करेंगे और आप डायरेक्ट पहला आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे। तो अभी दो महीना टाइम है, आप मेंस के लिए जी जान से लगिए, अभी मेन दो महीना और उसके बाद तीन महीना जो है रगड़ के पीटी का मेहनत करना है, करवाएंगे सब कुछ, सब कुछ अच्छे से होगा। आप आइए तो सही, टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कीजिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।